नमस्कार दोस्तों मेरा नामे पप्पु कुमार और आप देख रहे हैं परिवर्तन तक अभी हमारे टीम जो है नर्गटे अज़ अन्मंदल के अंदर पहुंचे हुए आर आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर कुछ लोग जो है पोटेश्ट करते हुए आ रहे थे यहां हम आज जो है इनों अन्मंदल पर दिले के कर रहे हैं क्योंकि यह जो जाता और पूलिस तंड़क्षन में यह जो सराब भीक रही है उसके कारण लोगरिया परखंड के कई गाओं में जो स्तोले मौत हुआ है यह इसका जिमोन और सरकार और यहां के अन्मंदल पूलिस पता कि एक सम्भूू नाम का चतबार है कि वह पर ती दीन असूली करता है ऑप और चिसनारी किया जाता है और रहले पर सासन का जो ही राका है यह हैं पर पर्साषन अपना वस्लिकरवाता है तो हम खू़asure तोर पह करें कि मेर्कटिया का नमंदल पतादीकारी होने के करण हो सिंदμεल के इनके रहने के बावजूद एक पर्साषन जैसे बेलागाम हो गया है और खुल्यम सराभ कारवार चल रहा है और शुके में दो तीन दिन पहले की यह घटना है कि लवरिया में जो है जहरीली सराब पीने से लगबाग 16 से 19 आदमियों की मौत हो गई है और जिसकी पुष्टी बकाइदा सराब पीने से ही मौत हुए इसकी पुष्टी जो है यहां के डियम होते हैं वो भी किये हैं लेकिन उसी के जो है जन आक्रोस औ प्रदर्शन यहां पे बिल्गुल साफ इन लोग जो है अपने पुष्टर पे लेकर के और पुरी नरकटिया गज भर जो है यह लोग पोटेस्ट किये हुए हैं हलाकि इसमेला परवाही परसासन की बहुंच जदा देखी जा रही है बिहार सरकार के दौरा हमेसा यह बताय चक्राइब है जो भी जयनकारी अब हर परसासन और हर पुलीस के पास होती है लेकिन पुलीस इसमें रफला परवाई क्यों कर रही है пом ora यह लोगों की मौत हुए है उसका जीमवार सरासर वहां के पूलीस-डिपार्ट्मेंट ही है क्योंकि यह पुलिस चाहे तो कोई भी कि लीगल रूप से काम नहीं कर सकता है इसमें जो है पुलिस जी मुआरी है लेकिन लवरिया में जो है यहां के जो नजदिकी कर दिया है और लोगों को अभी तक है और कई लोगों को महुत होची कर दिया जाएं लोगों के बीच में अपना साफ सुतरा चबी दिखाएं यह जात नहीं होता है और विहां के पुलिस पदादिकारी है उन पर करवाई नहीं होता है तब तक भागपा माले जो है यह पूरे जिला में अंदोलन चलाकर इनके खिलाब जो है यह सक्त अंदोलन चलाकर रहे हैं कि इस जो मोत हुए जो रिली स्हाप पीने से इसके पीछे का सबसे बड़ा किसका हाथ है उसको बरखास किया जाए और उसको उसके पत्स से अटाया जाए और जो लोग मरे है उनको जो मोदा दिया जाया और उनको जो आए इनको सहरी संगनेCr और भी कर्ज करता है आई आम उन लोगों से बात करता है आपका नाम क्या पड़ेगा क्या मक्सद है आप लोगों कोई स्पोर्टेस्ट के दोवरा आप चाहते हैं कि सरकार बंदी का जो कानून लगाई है यह खानापूरी है जो कल तक सराब जो 10 रुपया में लोगों का काम चलता था 100 रुपया में दिक्ता है लेकि बड़े-बड़े जो करबारी है जो बड़े-बड़े माफिया उन पर कमीशन लेका उन पर कोई करवाई परसाशन के दौरा नहीं कि जाती है पर्टी मां हर थाना को उसके दौरा मंदल पाजिकारी के अहां सब कमीशन आसे लेकर इसकी तक सब कमीशन जाता है और लोग भी जो है जो प्रोटेस्ट जुड़े हुए आपका नाम क्या मक्सर है आप लोग फूरे नर्गट्टियागज में जो आपके परदर्शन के दौरा है तो हमारे गंचुराशन के फोटा है लोग या अपका लाइक जो लोग का मांग है कि जो लोग मेरे हैं इनके आसरितों को सरकार 12 लाख रुपिया मुआजा दे जहरिली सराब जो बिक्री करवाने वाले जो परसासन है यहां के पुरिस बादादिकारी है जिनके सरक्षण में पूरे छेत्र में हर जगादारू सराब का कारोबार चल रहा है इस पर उचित करवाई किया जाए इनको नवकरिस से जो है सस्फेंट किया जाए और इन पर ज परसी लिए देखिए इनकी जो मांगे है वो सारे इसमें जो है यह लोग दर्साय हुए है देखिए इसमें लिखा गया है आप केमरा में इसको रखिए पहले नरकट्रिया अनुमंडल चेत्र में जहरिली सराब से हुई जन संहार से जीमदार अनुमंडल पदा दिकारी को अब बिलम जो है परखास किया जाए इन लोगों की मांग है लवरिया रामनगर ठाना चेत्र में जहरिली सराब से हुई जन संहार पिनित परिवार को दस्तसलाक रुपया की मोजा दी जाए ओभी गरांटी के साथ एवी इन लोगों की मांग है देखिए सराब करेबारियों में सनलिक छोटे बड़े सराब माफियों को अबिलम गिरफतार किया जाए वह भी गरांटी दे करके एवी इन लोगों की मांग है गाउं से लेकर के सवार सत्ता संद्रक्षर पुलिस सराब माफिया गट जोड के वल पर फल फुल रहना सराब जो बेचने वाले हैं उन की लगबग पांच ऐसी मांगे हैं और इसी मांग पर जो है यह लोग पूरे जीला वर में प्रोटेस्ट कर रहे हैं हलक यह लोगों की मांगों को सरकार किस तरह से देखती है